दोस्तों, जिंदगी में तीन शब्द बहुत महत्वपूर्ण होते हैं और वो शब्द हैं never give up, कभी हार मत मानो। इससे पहले कि मैं कुछ और कहूं, मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि जो कहानी मैं आपको सुनाने जा रहा हूं उसमें कहानी के अलावा मैंने बहुत सी बातें की हैं, लेकिन आप ये बिल्कुल मत सोचना कि मैं कोई मोटिवेशनल स्पीकर हूं। मैंने बस थोड़ी सी रिसर्च की है और दुनिया के बहुत से महान लोगों की बातों को एकत्र किया है, जिसे मैं आपको इस कहानी में सुनाने जा रहा हूँ। इस वीडियो का मकसद आपको बोर करना बिल्कुल नहीं है, इसलिए मैं आपको एक छोटी सी कहानी सुनाता हूँ। सैकड़ों साल पहले यूनाइटेड किंगडम में स्कॉटलैंड में एक राजा था। नाम था उसका Robert the Bruce. Robert the Bruce बहादुर भी थे और बुद्धिमान भी। उस समय यानी सन तेरह सौ छह से सन तेरह सौ उनतीस तक रॉबर्ट the Bruce Scotland के राजा थे। यह कहानी उस समय की है जब स्कॉटलैंड पर इंग्लैंड का अधिकार था और वह इंग्लैंड के किंग एडवर्ड फर्स्ट के संरक्षण में था। स्कॉटलैंड को एक स्वतंत्र देश बनाने के लिए रॉबर्ट the Bruce की फैमिली ने पहले ही दावा किया था, लेकिन उनकी बात पर अमल नहीं हुआ और इंग्लैंड ने स्कॉटलैंड पर अपना कब्जा नहीं छोड़ा। आखिरकार रॉबर्ट the Bruce ने अपनी एक छोटी सी सेना को लेकर इंग्लैंड के खिलाफ युद्ध छेड़ दिया, लेकिन इंग्लैंड की सेना बड़ी थी। एक बार, दो बार, तीन बार, पूरे छह बार रॉबर्ट the Bruce ने अपनी छोटी सी सेना को लेकर इंग्लैंड का मुकाबला किया। छह बार हारने के बाद रॉबर्ट the Bruce की सेना को यकीन हो गया कि अब वो इंग्लैंड से जीत नहीं पाएंगे और वो सभी युद्ध छोड़कर भाग गए। रॉबर्ट the Bruce को मजबूर होकर जंगलों में पहाड़ों के बीच छुपना पड़ा और इंग्लैंड ने उनको भगोड़ा भी घोषित कर दिया। एक दिन बारिश हो रही थी और रॉबर्ट एक गुफा में लेटे हुए थे और बारिश की आवाज को सुन रहे थे। वो अपने आप को बहुत कमजोर महसूस कर रहे थे। उनका हौसला टूटा हुआ था। उनको ऐसा लग रहा था कि अब वो अपनी जिंदगी में हार जाएंगे और अब कुछ भी नहीं बचा उनकी जिंदगी में और शायद अब उनको आत्महत्या करनी पड़ेगी। तभी उन्होंने लेटे हुए अपने सर के ऊपर देखा कि एक मकड़ी अपना जाल बुनने की तैयारी कर रही है। रॉबर्ट ने देखा कि मकड़ी ने बहुत ध्यान से धीरे धीरे जाल बुनने का काम शुरू किया। छह बार उस मकड़ी ने गुफा के एक छोर से दूसरे छोर तक जाल के एक धागे को बुनने की कोशिश की, लेकिन बार बार वो असफल हो गई। हर बार उसका धागा छोटा पड़ जाता था। रॉबर्ट the Bruce ये देखकर बोले, बिल्कुल खराब, तुम छह बार असफल हो गई। तुमको ये नहीं पता कि छह छह बार हारने के बाद क्या होता है। देखो मुझे, मेरी सेना मुझे छोड़ के भाग गई, मुझे भगोड़ा घोषित कर दिया गया है और मुझे यहाँ एक पहाड़ी गुफा में छुपना पड़ रहा है और लगता है कि अब मेरे पास आत्महत्या करने के अलावा कोई और चारा नहीं बचा है। रॉबर्ट the Bruce अपने आप से बातें कर रहे थे, लेकिन फिर उन्होंने देखा कि मकड़ी ने सातवीं बार कोशिश करना शुरू किया।
robert the Bruce कुछ पलों के लिए अपनी परेशानी भूल गए और मकड़ी को ध्यान से देखने लगे। क्या इस बार मकड़ी सफल होगी? robert the Bruce को लगा कि इस बार भी पहले जैसा होगा, लेकिन इस बार यह नहीं हुआ। इस बार मकड़ी सफल हो गई। robert the Bruce मकड़ी की सफलता को देखकर रोने लगे, लेकिन उनके अंदर आत्मविश्वास की लहर फिर से दौड़ने लगी। मैं भी सातवीं बार कोशिश करूंगा। उन्होंने एक प्लान बनाया और अपने कुछ आदमियों को इकट्ठा किया। रॉबर्ट ने उन आदमियों को अपने प्लान के बारे में बताया और उनसे कहा कि वे दूसरे आदमियों से मिलें और मेरे प्लान के बारे में बताएं। जल्द ही उनके पास बहादुर लोगों की एक छोटी सी सेना फिर से तैयार हो गई। robert the Bruce ने अपने प्लान के मुताबिक इंग्लैंड के राजा एडवर्ड सेकंड के साथ अपना सातवां युद्ध लड़ा। रॉबर्ट ने अपनी सेना को बहुत अच्छी ट्रेनिंग दी। उन्होंने अपनी सेना को छोटे छोटे ग्रुप्स में बांट दिया और सभी ग्रुप्स ने इंग्लैंड की सेना पर अलग अलग डायरेक्शन और जगहों से अटैक किया, जिसके कारण इंग्लैंड की सेना बिखर गई। उनके बीच का कोऑर्डिनेशन खत्म हो गया। इसके अलावा रॉबर्ट के सैनिक चुपके से अटैक करके भाग जाते थे। उन्होंने जगह जगह पे गड्ढे खोदकर उसको घास से कवर कर दिया था, जिसमें इंग्लैंड के कई सैनिक फंस गए। robert the Bruce ने अपनी सेना के कई ग्रुप्स को वही ड्रेस पहनाए थे जो इंग्लैंड की सेना के थे। वो ग्रुप्स इंग्लैंड की सेना में मिल जाते थे और फिर उन पर अटैक कर देते थे। इंग्लैंड की सेना को लगा कि ये युद्ध तो आपस में ही छिड़ गया है और इस जंग में robert the Bruce की सेना ने बड़े धैर्य और साहस से लड़ते हुए इंग्लैंड की सेना को परास्त कर दिया। इस युद्ध के बाद इंग्लैंड ने स्कॉटलैंड को एक स्वतंत्र देश घोषित कर दिया और robert the Bruce को स्कॉटलैंड का राजा बनाया गया। बाद में इंग्लैंड ने स्कॉटलैंड के साथ एक संधि भी की, जिसके मुताबिक इंग्लैंड ने फिर कभी स्कॉटलैंड पर आक्रमण नहीं किया। अगर आप स्कॉटलैंड का इतिहास पढ़ेंगे तो आप जानेंगे कि उसमें मकड़ी और उसकी वजह से robert the Bruce को मिली प्रेरणा का जिक्र आता है। robert the Bruce को रॉबर्ट फर्स्ट और स्कॉटलैंड के महान राजाओं में एक माना जाता है। इसलिए दोस्तों, कभी भी हार मत मानो और जिस मकसद को आपने अपने हाथ में लिया है उसको छोड़ो मत। आप कहेंगे कि अरे यार, ये बात कहने के लिए अच्छी है, असल में इसका उल्टा होता है। दोस्तों, मैंने आपको अभी जो कहानी सुनाई उसमें आपने देखा कि मकड़ी जाले बुनने का काम धीरे धीरे और बहुत सावधानी से करती है। इसका मतलब ये है कि आपके पास प्लान होना चाहिए, सही रास्ता मालूम होना चाहिए और सही स्पीड से आपको अपना काम करना चाहिए। जब आप हारते हो तो सबसे पहले आप अपने दिल से पूछो कि क्या आपने कोई गलती की है। कुछ लोग एक्सक्यूज देने लगते हैं, मेरी फैमिली ने सपोर्ट नहीं किया, मेरे दोस्त ने धोखा दिया, वगैरह वगैरह। लेकिन दोस्तों, असल में यही बातें तो हैं जो आपकी सफलता के रास्ते में कांटे बनती हैं और जिनको आपको दूर करना है। यही तो है संघर्ष। नहीं तो जब आप सफल होगे तो आप अपनी सफलता की कहानी किसी को सुनाओगे तो उसमें संघर्षों का जिक्र कहां से आएगा। आप ये भी कहेंगे कि मोटिवेशनल कहानियां तो बहुत सी हैं, लेकिन असल में आदमी जिन परिस्थितियों से गुजरता है उसमें हमारी जीत पक्की नहीं होती। कभी कभी हम हार मानकर दूसरा रास्ता चुन लेते हैं। इसके पीछे कारण बहुत से हो सकते हैं, जैसे कि हमारे पास पैसों की कमी हो, हमारे ऊपर फैमिली की जिम्मेदारी हो। कारण बहुत से हो सकते हैं हमारी हार मानने के।
दोस्तों, मैं आपकी बातों से पूरी तरह से सहमत हूं, लेकिन मैं आपसे ये कहूंगा कि आप मोटिवेशनल कहानियां पढ़ते रहो, सुनते रहो और मोटिवेशनल वीडियोस को देखते रहो। पूरी ना सही, तुरंत ना सही, लेकिन धीरे धीरे ये कहानियां आपको अंदर से स्ट्रांग करती रहेंगी। ये उन दवाइयों जैसी है जो धीरे धीरे असर करती हैं। जो आदमी कोशिश ही नहीं करता उसको आप बोल सकते हो कि वो हार गया है, उसने हार मान ली है। लेकिन जो आदमी कोशिश करता है, बार बार कोशिश करता है और हार जाता है, उसको हम हारा हुआ आदमी नहीं कह सकते, क्योंकि उस आदमी का हर असफल प्रयास वास्तव में उसकी हार नहीं होती है। वो तो बस उसकी छोटी सी सफलता होती है जो उस आदमी को उसके बड़े मकसद की तरफ ले जाती है। जब मैं बचपन में साइकिल चलाना सीख रहा था तो मुझे लगा कि मैं इसको नहीं सीख सकता, लेकिन मैं रोज सीखने जाता, गिरता था, गिरने से डरता भी था। लेकिन एक दिन पहली बार मुझे थोड़ी सी सफलता मिली जब मैंने बस पांच मिनट के लिए साइकिल चलाई। फिर मेरे अंदर ये आत्मविश्वास जागा कि हाँ, मैं ये कर सकता हूँ, और मैंने साइकिल चलाना सीख लिया। क्या आपके साथ भी ऐसा हुआ है दोस्तों? चलिए, साइकिल सीखने की बात ना हो, कोई और कहानी हो आपकी जिंदगी की जो आप लोगों के साथ शेयर करना चाहते हो, जिससे लोगों को कुछ सीखने को मिले, मोटिवेशन मिले, उनकी हिम्मत बढ़े, तो आप मेरे साथ जरूर शेयर करिए, क्योंकि हम आम आदमी हैं और एक आम आदमी की कहानी एक आम आदमी के ज्यादा करीब पहुंचेगी। आप अपनी जिंदगी में खुद देखो, किसी काम को शुरू करने से पहले आप उसके बारे में कितना जानते थे और आज कितना जानते हो। जो काम आपको पहले नहीं आता था, आज उसी काम में आप एक्सपर्ट हो। तो दोस्तों, आपकी जिंदगी में ही बहुत सी ऐसी बातें हैं जो आपको मोटिवेट करेंगी। और सबसे बड़ी बात यह है कि आप अपनी जिंदगी में जिस भी काम में सफल हुए, वो चाहे कितना भी छोटा क्यों ना हो, वही आपका खुद पर विश्वास बढ़ाएगा। आप कुछ कर सकते हो, कुछ बड़ा कर सकते हो। इस कहानी को सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।